Hello friends, welcome to astrology, technical and financial aspects. Uh, this is a Nifty chart और हम देख रहे हैं कि किस तरीके से अक्टूबर अठारहवीं या उन्नीसवीं अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की पीक जो कि अठारह हज़ार छह सौ की थी, वहां से लेकर बाजार continuously step by step by step down है। अभी अगर हम देखें तो बाजार ने एक इक्वल लो यहाँ पर बनाया, लोअर हाई बनाया और फिर एक लोअर लो बनाया और अब बाजार इस समय के ऊपर बीस डे की मूविंग एवरेज के आसपास बाजार है fifteen thousand eight hundred thirty nine. Well, today video is dedicated to understand a cycle called Rahu and Uranus cycle. Rahu और यूरेनस की साइकिल एक फिफ्टीन इयर्स की साइकिल uh, होती है जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड होता है। सिंस हमारे पास इस फिफ्टीन इयर्स की एनालिसिस को करने के लिए आ, बहुत बड़ा डाटा इंडियन स्टॉक मार्केट का नहीं है। आ, अगर हम लास्ट फाइव सेवन साइकिल्स को एनालाइज करना चाहें तो let's move on to another Dow Jones. Dow Jones की हमारे पास uh, कहीं पे साइकिल्स uh, अवेलेबल हैं and we can work on Dow Jones chart. Just a sec, I think yes, it is here. So this is uh, Dow Jones और Dow Jones के अंदर uh, राहु यूरेनस की साइकिल सबसे पहले हमारे पास हमारी नॉलेज के अंदर आई थी नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर। नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर एक महीना पहले इस साइकिल ने एक डाउन शो करना शुरू करा था और उसके अगले तीन चार <clears throat> sorry तीन चार महीने बाद तक इस साइकिल ने एक फॉर्मेशन करी। Well, it is a fifteen year cycle, so we can not only understand it like this. Then also इस तरीके से हमने देखा कि राहु और यूरेनस की साइकिल दोबारा से फॉर्मेशन हुई थी नाइनटीन सिक्सटी वन के अंदर। नाइनटीन सिक्सटी वन के अंदर इंडिया के अंदर आपने देखा था किस तरह से सत्ता परिवर्तन हुआ था और ये नाइनटीन फोर्टी सिक्स ये हमारा इंडिपेंडेंस का टाइम था जहां पर कि रॉयल नेवी की म्यूटनी भी हुई थी। इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के आसपास ये दोबारा से फॉर्मेशन होती है और यहाँ पर वो टाइम है जहाँ पर आ, हमारे पास इमरजेंसी का टाइम हमारे पास लागू होता है और पूरा देश इस इमरजेंसी से जूझ रहा था। इसके बाद हमारे पास एक टाइम आता है nineteen ninety one ninety two के आसपास, यहाँ पर जब हर्षद मेहता स्कैम खुलकर हमारे सामने आया था और उसके बाद हमारे पास ये एक टाइम आता है टू थाउजेंड सेवन का, जहां पर हमारे पास एक हाउसिंग स्कैम यूएस के अंदर हुआ था। उसके बाद मार्केट्स ने अच्छा खासा एक फॉल लिया था और अब हम सिमिलर पोजीशंस के ऊपर हैं जहां पर कि हम दो हज़ार बाईस में अप्रॉक्सीमेटली फर्स्ट ऑफ अगस्त के आसपास इस हाउसिंग इस स्कैम को या इस दंगे या इमरजेंसी सत्ता परिवर्तन को देख सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में कुछ घटनाएं हुई हैं महाराष्ट्र में और भी देश के कई कोनों में। I think many more have to come. So let's go to the efficiency test of this cycle. अगर मैं इस एफिशिएंसी टेस्ट इस यूरेनस और राहु का आपस के अंदर देखता हूँ तो it shows me a pattern कि जब ये साइकिल्स की फॉर्मेशन होती है तो साइकिल की फॉर्मेशन से फोर्टी डेज पहले इसके इम्पैक्ट्स हमारे को देखने के लिए मिलते हैं और तकरीबन तकरीबन नेक्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज तक तो हमारे को सर्टेनली ये फॉर्मेशन देखने के मिलती है। और अगर मैं इसको वन ईयर के प्रोस्पेक्टिव के अंदर देखूं तो भी हमारे पास जो फर्स्ट हंड्रेड डेज होते हैं उसके अंदर एक फॉल आने के बाद मार्केट राइज लेती है, फिर फॉल आता है, मार्केट राइज लेती है और फिर एक बिगर फॉल आता है from hundred twenty days to two hundred days के बीच में। So I think for the since we are in June, और अगर हम जून की बात करते हैं तो that simply means कि for the year twenty three we should be very cautious about this fall, the impact of this cycle of Rahu and Uranus or the accumulations which are uh, which may happen. So it is a uh, precautionary time. And now let us go to uh, this uh, Nifty chart. So Nifty chart के अंदर इस समय के ऊपर हम ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर बाजार ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर एक गैप डाउन हुआ था, जिस गैप डाउन को अभी तक बाजार फिल करने में पूरी तरह से कामयाब नहीं हुआ है। लास्ट थ्री फोर डेज के अंदर बाजार एक रेंज के अंदर चल रहा है। सो इन एनी केस अगर बाजार इस रेंज को ब्रेक करके चलता है which is approximately fifteen thousand nine hundred and above, then safely we can have this gap up filled, और अदरवाइज इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके अगर बाजार कहीं पर नीचे जाने की कोशिश करता है then we should be cautious, and especially if it goes below fifteen thousand two hundred, then we must must be very uh, cautious about Nifty. These are some of the planet lines of uh, Rahu and Uranus. Rahu Uranus की planet lines के हिसाब से बाजारों के अंदर अगर fifteen hundred fifteen thousand eight hundred forty का लेवल क्रॉस करता है तो certainly it will go to sixteen thousand two hundred, जैसा भी मैंने आपसे जिक्र करा। या फिर ये लेवल ब्रेक करता है तो सबसे पहले हमारे पास fifteen thousand four hundred eighty या fifteen thousand one hundred seventeen बनता है। So these are the important level and this is the important date, first of August twenty twenty-two, and we must be cautious uh, since this Rahu is approaching uh, Uranus. This time the Rahu Uranus uh, की जो uh, ये युति बनेगी ये एक्चुअली में uh, मेष राशि के अंदर बनेगी और राहु की ट्रेवलिंग अभी इनिशियल स्टेजेस के ऊपर है। इनिशियल राहु को पूरा मेष पार करने के बाद मीन के अंदर जाना पड़ेगा। मेष राशि के अंदर uh, होने से सत्ता, दंगे, जिस तरह से ये अग्निवीर केस इस समय के ऊपर काफी लाइमलाइट के अंदर है, रॉयट्स एंड प्रॉपर्टीज मैटर्स, आगजनी की घटनाएं और uh, मेष के अंदर आने से पृथ्वी uh, अग्नि तत्व काफी प्रबल हो जाता है, वॉल्केनोस का फटना। Mesh is governed by east, so eastern states के अंदर इस प्रकार की चीजें एंड ईस्टर्न कंट्रीज बॉर्डर्स जैसे China. So we should be cautious about all these elements. I hope and wish all the best to you. Take care and uh, keep this factor in mind. Thank you.